ये है टॉक्स न्यूज नेट्वर्ड और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठ्था अज्यक्ष मोदे आज के इस एथियासिक चर्चा पर आपने और मुक्य मंत्री जी ने राजस्तान के हम सम जड़ परतिनिद्यों को इस सम्विधान दिवस पर सम्विधान पर भी और इसके पूर्व के अकारिकाल और इसमें रही कमियां और भविश में होने वाले सुधार के बारे में तो चर्चा इस राजस्तान के इस विदान सावा में रखी इतलिए मैं आपका और मुक्यमंत जी जी को धन्यवाद देना चाहता हूँ उत्तर प्रदेश में भी इस प्रकार की चर्चा हुई है मैं सुचता हूँ एक अच्छी शुरुवात है लेकिन इस शुरुवात को करने के पहले हमको अपना दिल और दिमाग केवल देश पर केंद्रित करना चाहिए विवस्ता के सुधार के लिए क्या प्रेत्न किया जाए इसको में बिंदू पर रखा अगर चर्चा करेंगे तो चर्चा शार्थक भी होगी और आने वाली पीडियों के लिए भी ये माईस्टोन का काम करेगी और इसलिए मेरा विनम राग्रा है कि कम्यां खाम्यां अगर क को ही सहमेधानिक हुई है तो उस पर चर्चा करना तो हम सब का अधिकार उस पर आप ज़्रू करें। लेकिन केवल उसको आधार बना कर इधर दर की बात करना मैं सुझता हूं इस रमिधान दिवस पर इस प्रकार की बात करना तीश की आहलेगा लोगतंत्रे की हितमे नहीं रहेगा करपा करके इसको सिमित करने का प्रयाज करें अध्यक्स मोदें वास्ता में इस देश की आजादी के लिए 1857 से जिन लोगों ने संगर्श किया और जिन परस्तितियों में किया वो वास्ता में आपके और मेरे लिए बार बार उस पर द्रश्टी डालने की आवश्क्ता है मंगल पांडे से शुरुवाद करने के बाद तांतिया टूपे हो चायद महारानी लक्षमाई हो ऐसे लोगों ने जिस देश की स्वाधिनता की उस मन की कसक को जनता के बीच में लाने का जो प्रहत्न किया पता नहीं देश के कितने जाने अंजाने लोगों ने इस स्वाधिनता आलूंदोलन में अपना सर्वस देने का प्रहत्न किया कुछ लोग फांसी के तक्ते पर चड़े होंगे कुछ क्योंने, वो ली खाई होगी, लंबे समय तक जेल की यातना ही भुकती होगी, लेकिन मन का एक ही संकल्प था, कि मेरा देश आजाद होगा, दो-दो जन्म की कारवाद पुकतने वाला वीर सावर कर, अंड़मान की जेल म में भी यही सपना संजोय बैठा रहता था, कि कभीन कभी मेरा देश आजाद होगा, और आजाद देश में मेरा देश और देशवासी तरक्की करेंगे, और इसलिए सच में उन सब महापुरुशों को, जन्होंने आजादी के उस शुरुवाती अभियान में जो प्राव शाहे सरदार पटेल हो, इन सब लोगों को आज की हम दिन, जिस वातावन में आज हम बैठे हैं और जिसनी आनंद का अनुभव कर रहे हैं, इस आनंद के अनुभव में उन सब लोगों के लिए अपने शरीर का तिल-तिल जनाना और शरीर का सर्वस्ट दे कर के भी तेश की आजादी का सपन का साकार करने का जिन्होंने प्रैत्न किया, उनके प्रति हम और हमारा संपुन सदन बहुत नत्मस्ता होकर उनको इस बात के लिए कि आपके इस दिखाये हुए रास्ते को हम आगे बढ़ाने का प्रैत्न करेंगे। पीने का पानी उपलत नहीं था, खाने का अनाज उपलत नहीं था, और अज परश्वत्ता ने तो इस देश को जखड़ के रख रखा था, किसी की परच्छाई पढ़ जाती तो भी घर जाके स्नान करना पड़ता था, इस सारी विपरीत परस्तित्यों में देश ने आजाद को, आज इस सतर साल के बाद हम इस टाइट पर हैं, उसके लिए अगर कोई मेरू दंड का काम किसी ने किया, तो इस समविधान दिवस्त ने किया, सच में हम सब को उन महान व्यक्तित्म को बार-बार याद करना चाहिए, और परणाम करना चाहिए, कि उन्होंने देश की उन सारी विपरित परतिक्या, मैं सोचता है, उसकी कल्पना करें तो रों कामने लग जाता है, शरीर में एक तरसे लगता है कि हम कहां से कहां तक आये हैं, और उसमें किसी प्रकार की हिंसा इस देश में नहीं हुई, किसी प्रकार का कोई असंतोष नहीं जाहिर हुआ, हर व्यक्ति ने इसको स्वीकार करते हुए देश को आगए बढ़ाने का प्रियास किया, तो सच में उस आजादी के उन सब लोगों को हम बार-बार नमन करते हैं, इस बात के लिए हम बार-बार इस बात का ध्यान रखें, कि आजादी के पूर्व इस देश की स्थिक क्या थी, आजाद हुआ उसमें देश कहां था, विभाजन की त्राष्टी जो हमने भुगती थ और जिस प्रकार का एक वेमनिश संपुन देश में आज चुका था, एना धर्म के आधार पर देश का बटवारा, और उसके बाद एक का दूसरी के और पलायन करना, जो नर्व समभार का नाटक इस देश में देखा, उस सारी विभरीत परसित्यों के बाद भी, मन में कटु उने की और रास्ते पर आया, सच में उन सविधान निर्माताओं की उस योगदान को ये देश, आज नहीं पीडियों दर पीडियों तक नहीं भूलेगा, जुन्होंने वास्ता में इन विप्रीत परसितितों में भी देश को निकाल कर एक सही रास्ते पर डालने का, एक कान परसितियों की उस सोच और उस दस्तावेज के कारण जिसके कारण से हम यहां तक पहुंचे हैं, मैं सोचता हूं कि सम्विधान सभा का कठन पहली मीटिंग दिसंबर 46 में होगी, टाक्टर राजेंद परशाद जी को उसका जुम्यदारी दी, उन्हें विभेन परकार की 17 कम कमिटियां बना करके, अलग-अलग विशे, अलग-अलग कमिटिय को दे करके, और उसके साथ ही संपुन देश के सब प्रकार के लोगों को, इस बनने वाले सम्विधान के मसूदा के बारे में, अपनी-अपनी राय, अपने-अपने विचार, अपने-अपने एक्षयते की सभी प्रकार की जाती संपरदाय, सभी प्रकार के धर्मों के लोगों को, राये लेकर के, इस मस्यदों को तयार करने का प्रेत्न की है। 26 नवंबर को जब मसुदा तैयार होकर के उसके उपर दस्कत हुए थे उसको आधार मान करके आज़ा लेकिन यह जो देश में गणराजी की स्थापना हुई वो हमने 26 जनरी 1950 हो उसका भी एक इत्यासी कारण था इस कारण चे की क्योंकि 26 जनरी 1930 में रावी के तड़ पर जो कॉंग्रेस का अधिवेशन हुआ था उस अधिवेशन में यह गोष्णा की थी कि संपुन स्वराज हम प्राप्त करेंगे और उसकी जो सफत ली थी उस सफत के इत्यासी दिन को इस सम्विधान के डोक्युमेंट के साथ जोडने के लिए हमने इसको 26 जनरी 1950 को स्विकार किया उसके पीछे जो इत्यासी कारण था उस कारण से हमने इसको डोक्युमेंट को स्विकार किया मैं सोचता हूँ कि उस समय जो कुछ भी था उस काम में लगभग 165 दिन तक इसकी बैठक चली हैना 114 दिन तक जो ड्राप्ट का जो काम दिया था वो अम्बेड कजी को दिया था मैं सोचता हूँ सारा जो कुछ भी मठेरल इखटा हुआ उस मठेरल इखटे होने को एक लेखबद करने का काम जो सबसे कठिन और सबसे उस चुनवती पूंड काम को उस व्यक्टी ने किया और उसके कारण से देश आज यह उसके प्रतीबहुती नतमस तक है कि वास्तबेड उस व्यक्टी ने जिस प्रकार का डॉकुमेंट तयार किया और देश का क्या समभाग है जो सारा हस्त लिखित है सारा का सारा document हस्ट लिखित है और वो भी इतने सुंदर अक्षरों में है और उसमें किसी भी प्रकार की एक ख्रूटी नहीं है आज भी वो वास्टर में जो document पड़ा है वो वास्ता में उस व्यक्ति के प्रती बहुत तेश करतेग है कि उसने अपनी हस्त लीपी से इतना बड़ा डोक्युमेंट जो लगभक 13 किलो वजन का है उसको उसने तैयार करके इस देश को सुपरुत किया आप हम भागिशाली है कि उन सब लोगों के कारण से हम इस प्रकार से पहुंचे हैं मैं सुचता हूँ कि इस हमिधान में जिन मूल अधिकारों को दिया उसके कारण से देश में सभी प्रकार के जाती, धर्म, दिंग, सब को मिटा कर संपूर्ण देश को एक व्यक्ति की तरसे यह समझ के कि एक सो बीस करोड एक सो पंद्रा करोड नहीं है प्रत्य एक व्यक्ति हिंदुस्तान है इसको मान करके जो कानून की रचना की है मैं सोचता हूँ समानता के अधिकार में अभी व्यक्ति की अधिकार दिया असपरशेता आप और मैंने अपने आँखों से देखा है हमने अपना वजपन भी देखा है कि अश्परशता इस देश का दुश्मन था और मैं सोचता हूँ महात्मा गांदी ने अपने जीवन का अधिकान समय इसी बात पर लगाया था कि इस बुराई कांथ कब होगा कैसे होगा और व्यक्ति-व्यक्ति के मन में देश के प्रति और स गुलाब चंद कठारिया देलवड़ा में पैदा होने वाला इस विदान सभा के सत्र में इतनी बार यहां आ सकता है यह वास्ता में इस हमविदान की बदॉलत है जिसके कारण से सामने सामन से गरीब से गरीब व्यक्ति का भी इस प्रकार के लोग तंतर में हो गया और इसक राजस्तान जवाकिशाली है कि उन साथ में हैना नहरू जी ने पंचायद राज का सुभारम नागोर राजस्तान से शुरुवात की है उस पंचायद राज के कारण चे है आज हमें कह सकते हैं कि गाओं के उस गरीब की बेटी को भी उस जाजम पे बेटने का अधिकार मिला जिसका भागे में कभी वहां लिखा ही नहीं था वो हमेशा उसके लिए जहां जूतियां खुली रहती थी वहां बैट करके वो सारा द्रश्य देखती थी उस समय उसको किती पीड़ा होती थी लेकिन इस लोककंत्र के इस डोक्यूमेंट ने इस सम्विधान ने इस प्रकार की ताकत दी कि संपूर्ण समाज के छोटे और बड़ों को बराबरी में ला करके उनके अधिकारों के साथ खड़ा करने का प्रियास किया मैं सोचता हूं कि हमने नागरिक्ता पंत निर्पेक्षिता और हमने इस सम्विधान में अल्प संपूर्ण के अधिकारों की रक्षा के लिए भी विशेष प्राविजन करके हमने इस देश में भलाई देश के विभाजन के समय मन में भारी कटुताएं हो सकती थी लेकिन उसके बाद भी इस सम्विधान के डॉक्यमेंट के आधार पर इतनी बड़ी संख्या में रहने वाले उस वर्क को भी लोगों ने आत्मसाथ किया और आत्मसाथ करके देश के साथ आगे बढ़ाने का प्रयाश किया मैं सोचता हूँ कि जो चुनाव की प्रक्रिया इसमें दी है अगर इस सम्विधान की सबसे बड़ी कोई आत्मा है तो यहां का लोगतांत्रिक चुनाव है मैं सोचता हूँ कि दुनिया के ऐसा देश शायद कोई नहीं होगा जिसमें इतने चुनाव होगे सरकार आई और चली गई एक मिनट में अटल बिहारी वाजपी समाज में आरक्षन देने का भी व्यवस्ता की क्योंकि समाज के अंदर यह पड़ी हुई खाई को कैसे पूरा किया जाए इसलिए उस कमजोर वरक को भी आरक्षन के माध्यम से आगे बढ़ाने का प्रियास किया मैं सुता हूँ इसी प्रोविजन के कारण से आपने देखा होगा कि OBC का भी आरक्षन इसी समुझधान के प्रावधान के तहद अपने देखा होगा कि उस सुची के कारण से OBC के जो जाती समुझधाय कमजोर मानी जाती उनको है और अपकी बार देश के प्रदान मंची ने आर्थिक द्रश्टी से कमजोर वर्क को भी आरक्षन दे करके उनको सब के बराबर लाने का जो प्रेत्न किया यह वास्ता में यह सब क्यों हो सका यह इस डोक्यूमेंट की उन धाराओं के ताहत जो शक्तियां हमको उबलद थी इस प्रकार का परिवर्तन और संचोधन करने का हमारा को अधिकार दिया था उनका उपयोग करते हुए हमने इसका पालन किया और हम अपने इस देश को यहां तक पहुँचा पाया इस देश ने कितनी बड़ी आपते जहली लेकिन यह देश इस हमिदान की ताकत के कारण से कभी भी ढिगा ने हिला नहीं आपने देखा होगा कि देश की आजादी के साथ कबायलियों का आक्रमन कश्मीर पे होना और हिंदुस्तान की फोजों ने उसको ख़देड करके इस जमू कश्मीर के इस हिस्से को बचाने का जो प्रेतन किया वो भी इसी में से है इस हिंदुस्तान ने भूगता और इस इद्ध को भी उन्होंने सारे एकोतर का युद्ध यसमें हमने बंगलादेश बनाया पाकिस्तान को दो तुकड़ों में तोड़ने का प्रयास किया और इसलिए देश के उस समय के परदान मंत्री इंद्रा गांडी के बारे में अटर बेहर इवाज भी हाउस पे बोलते हों कहते हैं कि वास्ता में हिंद्रा दुर्गा के रूप में है जिसने देश को इस सम्मान देखा हमने छोटा मन नहीं रखा इस प्रकार से देश क्यों जब किसी से ताकत मिलती है तो छोटे मन से सोच करके अलोचना करने से देश आगे नहीं बढ़ता है मैं सोचता हूँ उस व्यक्ति की उस महानता के कारण से आपने देखा लेकिन आपात काल भी हमने भोगता और आपात काल में आपने देखा होगा एक और के फैसले से आयों के गोशित होने के बाद सम्पुन हिंदोस्तान को जेल खाना बना दिया न कोई हमने कुछ जुनम किया था न कोई अपराद किया था लेकिन हमको उन धाराओं में डाल करके 18-18 मैने तक जेल में डाले रखा और उस 18 मेने की जेल भुकतने के बाद इस देश की जनता ने उस amendment को रदी की टोकरी में उठा कर फैक के बताया कि हिंदुस्तान की जनता महान है कोई भी सरकार मन चाहे डंग से इसका दुरफ्योग नहीं कर सकती तो वास्ता में इस देश की जनता की महानता है कि उसने इस प्रकार के कानून को तोड़ करके फेगा और उसके कारण से आगे वालों को भी सहग मिला कि तुम अपनी मनमर्जी से चाहे जो नहीं कर सकते हो अधिक से दिक तुमको अधिकार है के उल पांस साल का तुम कितने भी अपने आपको अभीमान कर लो कितना भी घमन कर लो लेकिन दुवारा तुम्हें उस जनता के बीच में जाना ही पड़ेगा और जनता तुम्हें सुईकार करेगी तो लौट करके इस विधान सावा में में आना नहीं तो अपने गाउं चले जाना इस ते अच्छी व्यवस् से इसको रखा आपने इसको देखा हमने कई बार देखे अकाल देखे और अकाल में भी ऐसे भैनक आकाल देखे जिस समय हमारे देश ने तो अन्नकी शॉटेज के कारण से आमने दाल जुआर खा करकर के दिन निकाले मैं सोचता हूं इस देश के सामने एक चुनत आँ 65 के उद्धे में इस लाल जोर के कारण से हैना लाल बादू सास्ती के सामने संकट लाके खड़ा कर दिया अमेरिका ने कि तुम यह जीता हुआ भाग लोटा हो नहीं तो मैं तुम्हारा यह अनाज बंद करता हूँ उस व्यक्ति ने उस कत्का भली छोटा होगा लेकिन देश क स्वाभीमानी व्यक्ति था उसने कहा तेरा अनाज बंद कर दे कोई चिंता की बात नहीं तो जीता हुआ एस तावापत नहीं दूंगा और जिस प्रकार से उस व्यक्ति ने और उसको उसने देखा इस देश में सबसे बड़ा संकट अनाज है हमारे हैं एक तरसे अध्यों क करांती के साथ खर्शी करांती हुए और आज हम इस बस्तिती में हैं कि हम अपना स्वेम का ही पेट्री भड़ते हैं हम अपने अनाज के द्वारा दूसरों देशों को भी सप्लाई करके और अपने देश के अन्रभंडार को हम जानते हैं इस देश की अस्टिता को आपने औ उलट फेर में चलती रही, लेकिन ठीक प्रकार से नहीं होता, बंब विस्पोर्ट इस देश का एक तमासा बना हुआ था, रोज कहिन कहीं कभी जैपुर में फटता था, कभी अजमेर की दरगा में फटता था, कभी किसी रेलवे स्टेशन पे फटता था, कभी किसी मज्जित म हुए, देश को इतना मजबूत किया कि पिछले लंबे समय से, पिछले पांच-छे साल से, एक भी वंब विस्पोर्ट नहीं हो ना, इंदुस्तान की लॉक्तन से की ताकत था, आपने देखा होगा हमारे हां, आप और हम सब सब पजगया था उत समय, जमने एक के बाद एक गोटाला जब रोज अकबार में उटके देड़ते थे, कोई टूजी का गोटाला हो जाता, कोई शकर खा गया, कोई यूरिया खा गया, कोई गास खा गया, कोई क्या खा गया, देश का दुर्भा कि, एना देश की जनता ने, इमानदारी से मैं कहा रहा हूं, छोटा माँ की गोद में मुझे नेता समझ करके, इसारा करके एकी चोर बेठा है, मैं चोर नहीं था, लेकिन वो जो जैस थी हमारी, उस जैस ने अपने आपको इतना नीचे गिरा दिया, इतना नीचे गिरा दिया, कि जन्चर्था का विशे हो गया, कि देश का राजनेता कर क्या आपको और मुझे, आप भले कितनी अच्छे तर्क दे देना, लेकिन अखेले जम्मू कश्मीर में, हिंदुस्तान को तिरंगे जंदे को जूते के नीचे रगणना जिनका शौक बन गया था, जिन्हों ने हमारे फोजियों पर पत्तर फैकना जिनके आदत बन चुकी थी, और केवल अखेले जम्मू कश्मीर में, अखेले जम्मू कश्मीर में 42,800 लोग इन आतंकवाजियों के हातों मोत के खाट उतारे गए, इन सबसे में से भी देश निकला है, इन शारी परस्तित्यों से भी देश निकलने का जो है वो प्रयास किया है, और मैं सूचता हूँ, इस बारे में आप और वास्ता में इस देश का क्या सोभाग्य है कि साथ दसकों में सरकारे कई आई और कई कोई कांग्रेश की बनी होगी कोई समर्चित बनी होगी कोई किसी के सयोग से बनी होगी हमारी बनी होगी कुछ भी बनी होगी लेकिन इस देश के लोकतंत्र ने है इस इस सम्विधान की सुद्रता के कारण से हमारी नियाय पालिका हो, कारे पालिका हो, विधाय पालिका हो, इनको भी हम बहुत भुछ धन्यवाद देते हैं, कि इन सब परसितियों में से देश को निकालने का जो एक आश्यर जनक काम हुआ, उसका कारण में जड़ में अगर कोई है, तो इस सम्विधान के द्वारा निर्मित उन सारे कानूनों के कारण से जनके कारण से हुआ, हमने इस साथ दस्कों में, चाहिए सरकार आपकी रही हो, चाहिए हमारी रही हो, हमने देश को विकास के रास्ते पर अगर असर किया है, ये कोई नहीं कह सकता है कि इस इतने नहीं किया या उसने नहीं किया, कम जादा हो सकता है, अधी कम हो सकता है, उन्हों में अंतर हो सकता काम में, लेकिन इन सारी इस प्रकार का भुगत करके चल रहे थे, उसमें हमने सुद्रता लाई, उसमें विकास का कार किया, आपने देखा होगा, आज की तारिक में, हमारा जो रेल्वे का नेट वर्क है वो कितना सुद्रण हुआ कभी आप और मैं जब कभी दिल्ली भी जाते थे एक गाड़ी थी स्टेटर थे उसे ही जाते थे लेकिन आज गाड़िया जाती भी है चाहे वो जल्पाई गुड़ी से निकली हो उसके बाद भी जैपूर रेल्वे स्टेशन पर पांदस मिनिट के अंदर से वो गाड़ी कवर कर जाती पहले रेल्वे स्टेशन पर जाने के पहले ट्रेन में बैटने के पहले नाक सिखोड करके दूर जाके खड़े रहते थे लेकिन इस देश की लोगतंत की विवस्ता ने आज सारे सारे जितने भी रेल्वे स्टेशन हैं इतने साफ सुत्रे दिखाई देते हैं कि शायद आपका और मेरा घर भी उतना साफ सुत्रा नहीं हो इसका मतलब देश ने इस और अपने आपको आगे बढ़ाया इस देश के वेज्यानिकों में चंद्रमा तक जाकर अपनी पहुंच बनाई है तो इस देश का विकास का ही माप्दन है राष्टी राजमार्गों की दर्ष्टी से भी हमने काफी तरक्की किया अब आपको अठपटा लगेगा लेकिन मैं कह रहा हूँ कि पिछले पांच सालों में साथ हजार किलोमेटर नेचनल हाईवे बना करके रेकॉर्ड कायम किया ये मेरे आंकड़ा नहीं है आप अपने पीडेवलुटी के मिनिस्टर से पूछ लेना कि अगर वास्ते में देश के आंकड़े उसके पास हो साथ हजार किलोमेटर नेचनल हाईवे बनना कोई सामानी खेल तमाशा नहीं है मैं उस तुलना को नहीं कर रहा हूँ मैं सोचता हूँ कि आपने विकार आपने राइट टू एजुकेशन दिया हो आपकी सरकार ने दिया लेकिन उसके कारण से उस बच्चे को आगे बढ़ने का एक रास्ता जो हमारे निटी निर्दिशक तत्व में था उसको आपने टुच करते हुए उस राइट आप एजुकेशन का राइट दे करके हर बच्चे को विद्यार्थी शिक्षा से जोडने का नरेगा के माध्यम से रोजगार देने का आपने काम क्या पूर्ट सेक्यूरिटी के तहट आपने उसको देने का प्रयास किया मैं सुचता हूँ कि सरकारे इधर आएगी उधर जाएगी लेकिन ये कुछ ऐसे माइल्स्टोन के काम हुआ है जो इसी लोगतंत्र की स्व्यवस्ता में से हुआ है एक भारत शेष्ट भारत देश एकता खंडता और अक्षुन कायम रही इसके देश की व्यधाई का कारिपाले का नाईपाल महत्मुन युदा है विवित्ताओं के बावजूत देश क्या अपने देश में कितनी बाचाय हैं कितनी वेश भुषाय हैं कितने खाने हैं कितने पूजा पद्धतिया हैं इतनी भिन्नता में भी अगर देश को इक ही कही के रूप में बान दिया तो वास्ते में उन मापुरुषों को नमन करना चाहिए जिन्होंने आजादी के समय हुटिलता के कारण से अंग्रेज ऐसी हमको आजादी दे गया था और ये सोच के गया था कि आपस में लड़ मरेंगे और ये खतम हो जाएगे मैं सोचता हूँ उसके बाद भी इतनी रियासते होने के बाद भी ये सरदार पटेल को मैं आज भी नमन करता हूँ देश नमन करता है कि उसने सारी इस रियासतों को एक करके और हिंदुस्तान को एक इकाई के रूप में बांद कर आज जिस भारत के अपन दर्शन कर रहे हैं मैं सोचता हूं कितने वर्षों के बाद ये सौभा कि आपका और मेरा हुआ कि संपुन भारत एक हिकाई के रूप में दिखाई देता है उसका शेय उन लोगों को जाता है जिनों परते हैं एक समस्या छोड़ी थी केवल नहरूजी लिए बाद भी उसको हम अपने देश के साथ हिंदुस्तान के तिरंगे जंडे को जराना उनका शुक बना था हिंदुस्तान का तिरंगा लहराने के लिए भी ये डिककनिया कुमारी से हमारे जो है बुल्ली-मणोरी जोशी को जाकर कर लाज चोंक में जंडा कहराने के इस समय आपने अपने उनको शायद अपने साथ जोडने के लिए सोचा होगा कि शायद हो सकता है इससे वो जोड़ जाए लेकिन वो टेम्परेली धारा बहुतर साल तक रह जाए पच-पंच साल आप दिल्ली में राज करो और उसके बाद इस छोटी सी बात को आपने करने की ह समस्या को 48 धानमंची ने जन्ता से अपील की थी नेशन फर्स्ट इस बात को लोगों के दिलों में उतारने का प्रयाज किया और उस उतारने का सफलता का आधार क्या बना आपने देखा कि इस हिंदुस्तान के एक करोड़ लोगों ने गेस सब्सीड़ी जो उनको मिलती थी उसको उन्हें ने छोड़ी और उसके कारण से हिंदुस्तान के आठ करोड़ लोगों के घरों में मुफ्त गेस कनेक्शन जा करके मैं सोचता हूँ कि उनके घर को भी एक तरसे एक सुख का अनुभा हुआ कि आप लगता होगा कि वास्ता में एक कुछ हुआ या नहीं हुआ यहना रेल टिगेट में जो वरिष्टा का जो अधिकार मिलता है इस नेशन फर्स्ट की भावना को जागरत करने का जो प्रेत्न किया उसके कारण से तरसट लाख लोगों ने जिनको वरिष्ट नागरी के नाते रेल वे में कनेक्शन मिलता है उसको कनेक्शन को उसने छोड़ा स्वचता अभियान महात्मा गांदी महात्मा गांदी आप और मैं बहुत सालों तक कहा लेकिन वास्ता में स्वचता को उतारने का किसी ने प्रेत्न किया तो इस देश के प्रदान मंत्री ने लाल किले में से गोफणा करके किया आप आप बिरांजें आप बिराजें प्ले आव अब नहीं डाले विराजें आप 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 बिराज़े विराजें आप श् Aside गाज Kayla को इस प्रिकिशे शोकता हुं कि आज हर व्यक्ति और हर व्यक्ति के मन में ये भावना आई है कि हमें वास्ते में स्वच्चता की और ध्यान देना चाहिए आज आप जाएंगे बस्टेंड आपको साफ मिलेंगे आज आओगे आज आपको रोडे साफ मिलेगा अगर कोई गिरा भी दिया किसी ने तो पीछे चलने वाला आजमी उस गिरे हुऊ का हाथ में लेकर के जाता और कुड़े दान तक जाकर उसको डालता है ये काम पचास साल पहले भी हो सकता था ये आज की इंदजार क्यों कर रहा था इसका मतलब इस देश की भावना को जगाने का अगर प्रैस न करो तो देश की जनता आपका साथ देने को तयार है ये जो एक नया नारा है कि प्लास्टिक मुक्त भारत हो इसी दूर से इस प्लास्टिक ने हमें कितना वर्बात किया है यह आप और हम सब रोज अनुभव करते हैं और स्वेम अपने जीवन में देखते हैं लेकिन इसकी और भी कदम बढ़ाने का प्रयास इस व्यक्ति ने जो है वो किया है मैं सोचता हूँ यह आयोध्या का जो समस्या है अलोचना करना यह बात करना वो आप कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं आयोध्या का फैसला कोई सरकार नहीं किया मैं सोचता हूँ कि न्याइपालीका कोई मटलब है ना इस समिधान में न्याइपालीका कारेपालीका कोई है और न्याइपालीका अगर ये काम आज कर सकती है तो ये 20 साल पहले क्यों नहीं कर सकती थी माने सदेश बिराजें कि माने सदेश आप बिराजे हैं और दम है तो जो करो खड़े होगा करो तो आपके इक शम्ता नहीं है सुप्रिंग गोर्ट का फैसर आपके करने से हुआ है क्या अर्बात को सुनने ही सब्सक्राइए सुनना पड़ेगा सुनना बोलने जाए मंत्री नहीं मनाएंगे उसे सुधार करो और पीछे से क्यों मोल रहरे है तो खुल के करो ना शेया है अब रहाज़े एक बाट आप भिराजे अब रजाए बना रहा है कि इनके कहने सब्सक्राइब करने वालों के बाहर निकाला जाए मानने सभापती जी आप सबसा मेरा निवेदेन है आप मेरा जो आप कल बहुत अच्छे सार गर्मीक तरीके से सदन को चलाया मानने नेता आप तो मत बोलाने मानने सदज नेता प्रतिबक्ष बोल रहे हैं सदन के नेता बोलेंगे हमारा सब का दाइत वह है कि सविदान जैसी मरेदा पुर्वक बात को बहुत शालिंता के साथ में सभी सुनो सीखने का सब को अफसर मिलेगा हम सब इस सदन में बैट गाकर यही काम करेंगे तो फिर बाहर संदेस हम क्या ले जाएंगे माप करो कोई इस तरकी बात हम कोई नहीं करेंगे मानने आप बिरा जाएए आप बैट जाएए आप बैटो एक मेंट बैट जाओ इस से बढ़िया मोका हमारे सब के लिए अच्छा नहीं हो सकता है सब सुनो आप मानने सदृश्टि आप बिरा जो कट आप बियार जो काई में बहुती थी इनको आप बिरा जो एक मेंट थी आपने इनको ये जबाब दे रहे हैं किसमें तबापती को भी यही चलाएं कोई अंकित नहीं होगा नेता प्रतिक्ष के आलावा कोई अंकित नहीं होगा अपना नहीं अपना नहीं होगा तिर्बी नहीं बोलने दोगे आप दिराजाईये आप बिराज़ा ही है अद्यक्ष मोदे अद्यक्ष मोदे न्यायले आप बिलाएंगे ना न्यायले का फैसला लगातार सुनवाई के कारण से एक निरना एक दोर पे पहुंचा इसके पहले विबिन कोड़ों में इसका मुकदमे रोज देशियां बदलते बदलते ही समय निकलने तेकिन इस देश के प्रधान मंतिर ने अपने सुप्रीम कोड को इस बात के लिए कि आप चाहे जो फैसला दे जो डोकिमेंट रेना चाहो वो ले विल्कुल आप अतिजना कही है कि आप चाहे जो अपने सुप्रीम को डिए ऴर याप य कि आप प्रधान मंतिर निर्देश देरे कमाल करको आप यह विए तो तेकिन आप नगे रहे कर डोकिमे आप नगे मीं निर्देश देरे कर आप नगे जो लेए जो जोड़ों विल्दादों को सब्सक्राइब करें। प्रदान मंत्री अरे छोड़ो यह इस तरह कि नोटन की यह नोटन की करना बंद कर दो प्रदान मंत्री बिराज चनेले को निर्देश देंगे आप यह कहना चाहते हो नोटन की बंद कर दो आरा 370 पाराम मंदिर को पुछ रात लगने वाला नहीं है के फैसले से गलत्दे में मता करना तुम लोग कोई भूमी का नहीं इस ब्रादर मदर का प्रदी का इतना है है पर राम बंदीर को अगरा नहीं पर नहीं जाए नायर कोई पूम्दीर को अगरा नहीं जादो दोजार्च चूदा में अगरा दोजार्च करो हमारा से निथा पर दिवी का अच्छ का प्रों ट मैंने यह नहीं कहा कि ऺड़ान मंश्जी जी नहीं कि प्रधाऱ्य। फैतला कोर्ट नहीं किया यही फैतला बीच साल पहले भी हो सकता था अगर लगातार हीरिंग करते अगर लगातार हीरिंग करते एक प्लीज प्लीज आप इसकी गंपीरता को समझें अची डिवेट चल रही थी मैं फिर निवदन करूंगा कोई भी सद्सी इंट्रिविश निकरेगा जब तक माननी सदिश जो बोल रहे हैं इल्ड नहीं करें आप परमपरा को समझें कोई सदिश जब बोल रहा है जब तक वो नहीं बेटे तब तक किसी को बोलने का अधिकार नहीं है करके इतना पेस्टेंट टकें पाल्यामेंटरी प्रैक्टिसेज की किताबों को पड़ें नीयम और कानून को पड़ें इस बात की परमपरा को समझें अब तरह से बीच में अच्छी डिबेट करें अच्छी डिबेट को अच्छी डिबेट की तरह ही जनता के बीच में जाने दें पूरा का पूरा आपका प्रोसिटिंग यूट्यूब पे जा रहा है तो जनता पूरी देख रही है कि नियम, कानून, किस तरह की डिबेट हम कर रहे है हम इस डिबेट को इसलिए कर रहे है कि देश की जनता को खास्त हो से प्रदेश की जनता को यह मालम पड़े कोई मानि सजय सी बोल रहा है तो पीस में इंटरेमें नहीं करें, बेठे-बेठे नहीं बोलें, जब जब आप देने का मौका मिलेगा, तब मानि मुक्य मंतरी जी बोलेंगे, मुक्य मंतरी जी उन सब बातों का जबाब बेपाएंगे, जिनका मानि पृतिप्पख्स के प्रिवार्पन करूंगा क्रप्पपईया एक अच्छी डिवेट हो रही है उसकी मैता और इपोर्टेज को समझते हुए क्रपईया नियम और कानून का पालून करे मानिपृत्वस के नेता महां प्लीज। महां प्लीज। महां नी करूँगा। आप संसधी मंतरी है आप कुछ नी बधान नी करना, कोर कोаете ? मैं प्लीज बढ़े किये स dei कुछ नी करद गता आप सीमें अतुने लीडर, संसधी मंतरी है और के आपको देख एक जरबा करना बोलों다, इंधिनý भेल जरे होके मैं आपसे आशानी करता हूँ प्लीज मैं आशानी करता हूँ और खास तोर से मंत्रियों संसधी मंत्री से नियम और पालन करते हैं कि जिम्मदारी हमारी है मैं अशानी करता हूँ यह मैं आपसे पेख्षा करता हूँ जब चैर पेख्षा पालन करें यह मैं आपसे पेख्षा करऊंगा माणी प्रचुस्किने था मैं आपका बहुत आभारी हूँ, मैंने कहा कि एक ऐसी समस्या जिसके कारण से इस देश में विद्वेश फ्यला हुआ था लंबे समय से, इस समस्या के कारण से दो संफ्रदायत, दो धर्मों के बीच में दिवार थी, लेकिन इस देश का सवभाग है, कि 40 दिनकी लगातार हेरिंग के बाद जब फैतला हुआ, तो सभी लोगों के मन में डर था, कि बहुत कुछ उत्वाद होगा, लेकिन देश की सभी, हिंदू ने भी और मुसलमान ने भी, उस न्याय लेके आदेश को जो पांचों की पीठ ने सर समती से दिया, उसको देश ने स्विकार करके वर्षों से उल्जीवी समस्या को एक हल होने का रास्ता मिला, जिसके कांचे देश में चान्ती और अमन्त चेंग साफित है, अध्यक्ष मौद है, एक बहुत छोटा सा काम था, आधार कार्ड, इस देश में देश के पूर प व्यक्ति तक पहुंचे पहुंचे पंदरा पैसे रही जाता है, लेकिन उसका हल नहीं निकल पाया, लेकिन इस आधार कार्ड ने जो हल निकाला है, वो आपके और हम सब के लिए चूंकने वाला है, इसको केवल ये मतले हो का आपने निकाला या हमने गलत किया, इस आधार क जोगें वाधने एन जाएंचन भी इसमें से थी छात्रवर्ती उक्ति थी और इसके कारण से अध्यक्ष मोदें डेह लाख क्रोर रुप्या साला ना इस आधार कारण के कारण से इस देश का बचा है और इसको भी आपने यहाधार कारण को लेकर ठेट सुपरिम कोड तक आप लोग है लेकिन आपको सफलता नहीं मिली हम चाहते थे कि इस ब्रष्टाचार के राक्षस को कहिं कहीं मारा जाए और इस ब्रष्टाचार के जो फर्जी नामों से मैं स्वैम आपदारात मंती रहूं। आपदा रहात में हर एक के खाते में पैसे डालना चुरू किया जब मैंने इसको ओनलाइन किया तो मुझे जैसल मेर बार मेर के फिगर देखकर के माथा पकड़ लिया मैंने कि यह यह आदमी है ही नहीं और इतने वर्सों सक इसके खाते का पैसा उड़ते ही चला जा रहा उड़ते ही चला जा जा रहा यह आदमी तो जमीन पर ही नहीं है जब इसको ओनलाइन किया तब जाकर के हमें यह पकड़ में आया और उसके कारण से लाखों लोग जिनका नाम हमने सुची पे चड़ा रखा था गिनको इतना पैसा देना वो लेने के लिए ही नहीं आये क्योंकि उनका कहीं आधार नहीं था तो मैं सूचता है इन बुराईयों कांत करने के लिए जो प्रियोग किया और अच्छा प्रियोग हुआ उसके बारे में आपको और हमको सबको उसके बारे में आगे बढ़ाने का प्रेतना करना चाहिए क्योंकि लक्ष आपका और मेरा दोनों का एकी है कि देश का उस गरीब के टेक्स का पैसे का सदुप्योग हो उसमें बचत हो उसमें किसी भी प्रकार का हेरा फेरी नहीं हो इस बचाने का है अब GST के कारण से बहुत तुफान मचा लेकिन यह आज सच है कि GST का प्रियोग जिस सिम्मत के साथ वा 99% आज टेक्स के दायरे में लोग आने लगे हम भी टेक्स देने लगे और व्यापारी भ टेक्स पहले कई सोर्स से मल्टी स्टोर्स से लगता था वो कई बार 25% 27% पहुंचता था अब लगभग 11-12% की रेंज में आकर के लगा सरकार की आमदानी भी बढ़ी टेक्स की चूरी रुकी व्यापार में सुचीता है और यह जो अधिकारियों का जो लाल फिता साही थी उस पर एक रोक लगने का जो है प्रयास हुआ है आपको यह भी शायत अच्छा नहीं लगेगा कि तीन साल में 8 क्रोड मुफ्ट गेस कनक्शन दिये उसमें से दिये जो एक क्रोड लोगों ने पैसा अपना रुकाय उनके पैसे से दिये पांच साल में अगर आप बता देना मैं सोचता हूं कि रिवेट बंद कर दे रिवेट बंद कर दे फिर बता आप खुद आपने नियम का पालन ने करने जाते हैं देख जी मैं क्या इस देश के उस गरीब आजमी को सोचा लेका उपयोग करने का अधिकार ने मैं और आपने कितनी ट्रेवलिंग की होगी साम के समय जब भी कभी निकलते थे अपनी मोटर साइकिल लेकर के तो खेती के टाइम पर सब खेत बंद हो जाते थे सड़क के किनार से साथ महिने में साथ क्रोड लोगों को सोचा ले में लेटिन जाने की सुईता उपलत करा दी अच्छा नहीं लगता है आपकी इच्छा नहीं लगी तो कोई बात नहीं तीन साल में पांच साल में एक सो पचास क्रोड आवास उपलत करा ये भी आप अच्छा नहीं जिसके कारण से सीधा पैसा हो दिख के पहले कोई भी घाता चाहिए आब जाता अधिकारी जाता हो कोई भी जाता जब कैस बाड़ता था तो बाड़ने मेड थोड़ा मन कम जो रहा जाता था लेकिन अब कोई गुंजाशी नहीं है उसकी चार चीड़ कहा जा रही है खाते में जा रही है पैसे कहा जा रही है खाते में जा रहा है उसकी जो है ना स्कॉलर्शिप कहा जा रही है मेडिकल कहा जा रहा है बाकी चीज़े कहा जा जा रही है वरता उस्ता पेंशन कहा जा जा रही है यह सारा जो खाते में जाने के करण से यह क्यों व्यक्तिने का खोलो उसके कारण से इस देश में जो लिखेज है जिनके कारण से लोग इसका दुर्भ्यों कर रहे थे उस पर एक रोक लगी और उसके कारण से इतने खाते हैं आयुस्मान भारत के कारण से पांच लाख रुपय की आर्थिक साइथा बेडिकल देना कोई गुना तो नहीं किया हैना हमने राजस्तान में पहले जी भामाशाय योजना के चेती सजार से तीन लाख रुपया दे कर गे उस गरीब को मज़द करने का प्रयास किया वो आपको भामाशा के नाम से चिड़ थी कोई बात नहीं लेकिन इसने देश के संपुन देश को इस आयुस्मान योजना के तहट जोडने का प्रयास किया और लगभख पचास करोड लोग इस आयुस्मान स्कीम के तहट पांच लाख तक इसमें कवरिज हुआ आपको ये भी अच्छा नहीं लगए हिंदूस्तान के सब किसान जिनकी संक्या पंद्रा क्रोड चोटे बड़े सब उनको किसान सम्मान निदी गई इसको भी आपको अच्छा नहीं लगता है अधिकार के साथ साथ मेरा जो भी नमर प्रार्थना है कि जब तक करतवे जह है वही अधिकार पैदा करता है बिना करतवे के अधिकार नहीं आता कभी भी और आपने देखा होगा कि देश महत्मा गांधी ने उस समय पहुत प्रार्म में का था राइट जूटी वेल हैना अगर आप करतवे करोगे तो अपने आप अधिकार आपके पास पहुँच जाएगा मैं सोचता हूँ इस देश में इस समय धान में सबसे बड़ी ताकत अगर कोई है तो उन्होंने इस और भी इंगित किया नीती निर्शक तत्व की तरफ इंगित किया आपको डूटी मैं सोचता हूँ कि इस व्यवस्ता में आप देखो कि हमको कुछ ने कुछ ऐसे करतवे के बारे में भी समाज को भी जागत करना अब बच्चों को शिक्षा के बारे में बलगभग सब लोग जाने लगे लेकिन मात्र भाशा में शिक्षा हो इसके बारे में अभी भी कमी है ह एमको इस कर्तवे को भी आगे बढ़ाने का प्रेत्न करना चाहिए, कि हर व्यक्ति को अपनी मात्र भाशा में शिक्षा लेने का अधिकार हो। मैं सोचता हूँ टीका करन के माध्यम से व्यक्ति को बचाने का प्रेत्न तो कर रहे हैं। अगर इस ठीका करन में हम किसी प्रकार से लोगों को जोडने का प्रेत्न करें, उनको शिक्षा दिक्षा या उनको समझाने का प्रेत्न करें, तो मैं सोचता हूँ जो जनहानी हो रही है उस जनहानी को केवल इस एक अभिहान को ठीक प्रकार से चला लेने चे हम इस पर नियंतरन पा सकते हैं अब मैं सोचता हूँ वोड देने का अधिकार है लेकिन कई लोग वोड देने जाते ही नहीं वोड देने भी जाते हैं तो आप और हम सब जानते क्या हो रहा है मैं सुलता हूँ कि इसी तरसे ब्रश्टाचार इस देश के अंदर इसको हम अपने कर्तवे में लेकर के मैं इसे मुक्ती दिलाओंगा देश को इस बारे मिलावट खोरी आपने और हमने रोज सबेरे पढ़ते हैं इसके बारे में भी इसको कर्तव में डालना थी है आज मैं आप सब वह विनमर प्रातना कर रहा हूँ अगर इस समिधान में जो कुछ भी लिखा गया है उसका अगर अक्षर सा आप और में और मेरी पाइटी और आप पालन करें तो इस देश को और उचाई पर ले आ सकते हैं लेकिन हमने राजनीती को गंदे रास्ते पर डाल दिया हमने हमारे कैंड़ेट तेह करते समय यह सोचा इस जात के वोट कितने इस के कितने रोज बैटे बैटे गणे ताप और हम यही लगाते हैं और उसी के आधार पर इस जाती वादी जहर को, इस राजनीती ने इस देश को एक दूसरा नया, है ना एक तरह से गिरने का रास्ता दे दिया, धनबल के आधार पर हम कैंडिडेट ते करते हैं, और अभी आपने, देखा होगा अभी हमने एक अमेंडमेंट किया, कि 19 को रिज पैसे के आधार पर राजनीती करो, ये आपके लिए ठीक हो सकती है, मेरे लिए ठीक हो सकती है, पाइटी के लिए ठीक हो सकती है, पर देश के लोग तंतर के लिए ठीक नहीं हो सकती है, याद रखना आमर हो करके नहीं हो, आमर हो करके नहीं हो, नहीं हो करके नहीं हो, नही पहली बार हुआ है कि positive vote पड़ा बाकि हम आपकी आलोतना करें वोट ले जाएं आप मरी आलोतना वोट ले जाओ यह पहली बार जनता ने positive वोट जना शुरू किया क्रफा करके इस लोगतंत्र को इस सम्विधान की मंचा के अनुसार मंचा के अनुसार positive क्षठ्र में लाओ अगर competition करना है तो विकास और काम के आधार पर करो अपने चरित्र के आधार पर राजनेती को उठाने का प्रेंतना करो अपने स्वेम व्यक्ति को जीवन के आधार पर राजनेत्र ये परीवार में फस करके मरे जा रहे हो फिर भी नहीं मानना चाहते हो तो तुम्हारी मर जी मैं इतना ही कहकर अपनी बात का समुदा